आज मैं आपके साथ Velvet की कुर्ती का इतना प्यारा Neck design शेयर करूंगी कि आप बनाए बिना रह नहीं पाएंगे। तो इसके लिए मैंने दो तरह की ये लेसेस ली हैं, साथ ही बारीक वाला ये कट दाना लिया है और कुछ कुंदन लिए हैं और मैंने ये वाली ग्लू ली है जिसे मैं कुंदन चिपकाने के लिए यूज़ करूंगी। तो सबसे पहले हम गले की कटिंग करेंगे। Velvet की कुर्ती पर गला बनाने के लिए बुकरम या फ्यूज़ पेपर का इस्तेमाल नहीं किया जाता है, इसलिए मैं सिंपल कपड़े को ही बीच में से फोल्ड करके यूज़ कर रही हूँ। गले की चौड़ाई मैंने ली है चार इंच और लंबाई आठ इंच। तो एक वी शेप गला मैं यहाँ पर ड्रॉ करूँगी। आप गले की लंबाई और चौड़ाई कम या ज़्यादा ले सकते हैं अपनी मेजरमेंट्स के हिसाब से। तो इस तरह मैंने गले को ड्रॉ कर लिया है और अब हम इसको बीच में से उल्टी तरफ फोल्ड करेंगे इस तरह और इसे हम टैप करेंगे जिससे कि गला जो एक तरफ हमने ड्रॉ किया था वो दूसरी तरफ भी ट्रांसफ़र हो जाएगा। तो ये देखिए, अब हम इसको अच्छे से यहाँ पर ड्रॉ कर लेंगे। और यहाँ पर अब मैंने एक्स्ट्रा फैब्रिक साइड से काट दिया है और बीच में मैंने यहाँ पर सेंटर का मार्क भी लगा दिया है। अब मैंने इस गले के साइड से थोड़ा-थोड़ा एक्स्ट्रा कपड़ा फोल्ड कर लिया था और अब हम इसको कुर्ती के ऊपर बनाएंगे। कुर्ती के बिल्कुल सेंटर में इस गले को हमें इस तरह से रखना है और सबसे पहली सिलाई हमें बिल्कुल इसके बीच में लगानी है ताकि ये गला अपनी जगह से हिले ना, इस तरह। अब जो निशान मैंने गले के लिए लगाए थे चौक की मदद से, उनके ऊपर ऊपर अब मैं सिलाई लगा दूंगी इस तरह से। बिल्कुल बारीक बखिए से मैंने यहाँ पर सिलाई लगा दी है। अब हम इसके बीच में से एक्स्ट्रा फैब्रिक काट देंगे और इसके सिर्फ एक सेंटर में हमें छोटा सा कट लगाना है इस तरह। अब इसको मैं यहाँ पर सीधा कर दूंगी और एक टॉप स्टिच लगाऊंगी। हमें ये टॉप स्टिच अंदर की तरफ लगाना है, मतलब कि गला बनने के बाद ये ऊपर की तरफ नज़र नहीं आएगा इस तरह। टॉप स्टिच लगाने के बाद हम इस कपड़े को दूसरी तरफ फोल्ड करेंगे और एक कच्ची सिलाई लगाएंगे इसके ऊपर इस तरह से। तो यहाँ पर बेसिक वी नेक हमारा बनकर तैयार हो गया है। अब हम इसके ऊपर डिज़ाइनिंग करेंगे। ये देखिए, अब इसके ऊपर Design बनाने के लिए मैं इन लेसेस का इस्तेमाल कर रही हूँ। ये लेसेस मैंने लाइट गोल्डन कलर में ली हैं। आप अपनी मर्ज़ी की कोई भी Lace यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। किनारे से मैंने तकरीबन आधा इंच कपड़ा छोड़ दिया है और उसके आगे ही Lace लगाना शुरू किया है। ये देखिए, अब यहाँ पर हमें बिल्कुल सेंटर में कोना बनाना है। तो ये देखिए, इस तरह से हमें Lace को फोल्ड करना है कि सेंटर में पूरा कोना बन जाए। चाहे Lace साइड से थोड़ी एक्स्ट्रा भी बचे तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, वो हम बाद में काट देंगे। बस आपको बिल्कुल पॉइंटेड कॉर्नर बनाने पर फोकस करना है।
अब यहाँ पर एक और सिलाई लगाएंगे और Lace को अच्छे से अटैच करेंगे कुर्ती के ऊपर। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि साइड से Lace इस तरह से थोड़ी सी बाहर को निकल गई है। ये Lace हम बाद में काट के अलग कर देंगे। आप कुर्ती के गले के बिल्कुल सेंटर में एक लंबी लाइन ड्रॉ कर लीजिएगा इस तरह का कोना बनाने से पहले, ताकि आपका वी शेप बिल्कुल सेंटर में बनकर तैयार हो। तो यहाँ पर एक्स्ट्रा Lace मैंने काट दी है, ऊपर से भी एक्स्ट्रा Lace को काट देंगे और अब बारीक वाली Lace इसके साथ साथ अटैच करेंगे। तो जिस कलर की मैंने चौड़ी वाली Lace ली थी बिल्कुल उसी कलर की मैंने बारीक Lace भी यहाँ पर ले ली है और इस Lace के साथ साथ हम यहाँ पर बारीक वाली Lace को अटैच करेंगे। इस तरह से अटैच करने के बाद हम एक एक और सिलाई इसके ऊपर लगाएंगे ताकि ये Lace बिल्कुल अच्छे से अटैच हो जाए गले के ऊपर। और बाद में हम इसके ऊपर थोड़े से मोती और सितारे लगा के इसको थोड़ा हाईलाइट करेंगे। तो ये देखिए Lace यहाँ पर लगा दी है मैंने और अब एक और सिलाई लगा दूंगी मैं यहाँ पर ताकि Lace बिल्कुल अच्छे से अटैच हो जाए और उठी उठी सी ना लगे। तो अब बेसिक सा हमारा ये गला बनकर तैयार हो गया। अब इसको हम हाईलाइट करेंगे। तो हाईलाइट करने के लिए मैं यहाँ पर यूज़ करूँगी कुंदन। तो यहाँ पर मैंने वाटर ड्रॉप शेप के गोल्डन कुंदन लिए हैं जो कि इस Design के ऊपर लगे हुए बिल्कुल परफेक्ट लगेंगे। और इन्हें अटैच करने के लिए मैं इस ग्लू का इस्तेमाल कर रही हूँ जो कि काफ़ी मजबूती से मोती सितारे या कुंदन वगैरह को कपड़े के ऊपर चिपका देती है। अब ग्लू के तीन डॉट्स मैंने यहाँ पर लगाए हैं और अब आपको कोई भी ऐसी प्लास्टिक वाली चीज़ या कोई पेन का ढक्कन वगैरह कुछ ले लेना है और उसके ऊपर थोड़ा सा ग्लू बस टच करना है, जिससे कि बहुत इजीली ये कुंदन आप उठा पाएंगे और यहाँ पर चिपका पाएंगे, क्योंकि हाथ से उठा उठा के लगाना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो ये देखिए इस तरह से मैंने सीम रिपर को यूज़ किया है कुंदन चिपकाने के लिए। बहुत सुंदर लगते हैं ये कुंदन लगे हुए और सूट की बिल्कुल लुक ही चेंज कर देते हैं। ये देखिए इस तरह से मैंने Lace के बिल्कुल साइड में Lace के Design के हिसाब से कुंदनों को अच्छे से चिपका लिया है इस तरह। तो अब ये स्टोन्स अच्छे से सूख गए हैं। अब मैं इसके ऊपर कट दाना लगाऊंगी। तो सुई धागे की मदद से यहाँ पर मैं ये बारीक वाला कट दाना लगाऊंगी। ये बहुत बारीक होता है, गोल्डन कलर में मैंने लिया है, तो हाथ से पिरोना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो इसके लिए आप एक कटोरी में इसको डाल लीजिएगा और उसके बाद सुई को कटोरी में इस तरह घुमा दीजिएगा, जिससे कि अपने आप ही सुई में ये छोटे-छोटे इसके जो मोती हैं ये आ जाते हैं और इनको बहुत इजी हो जाता है धागे में पिरोना। तो मैं काफ़ी सारे मोती एक साथ पिरो लूँगी और उसके बाद ग्लू की मदद से इस तरह से इनको अटैच कर दूँगी। ये देखिए अब थोड़ा सा यहाँ पर भी मैं एक पक्का टांका लगा लूँगी ताकि ये निकले ना बार बार। ये देखिए, Lace के जोड़ पर हमें इस तरह से कटदाने की एक लाइन लगा देनी है और पहनने के बाद ये लाइन अलग से ही शाइन करेगी तो बहुत प्यारी लगेगी। ये देखिए, बहुत इजी है इस तरीके से इन कटदानों को लगाना इसके ऊपर। तो जितनी लंबी आपको लड़ी बनानी हो इन मोतियों की वो बना लीजिए और फिर मेजर कर लीजिए कि ये लड़ी कहाँ तक आ रही है। फिर वहाँ तक ये ग्लू लगा लीजिए और उसके बाद इस मोतियों की लड़ी को इसके ऊपर चिपका लीजिए इस तरह। अब ज़रूरी नहीं है कि आपको यहाँ पर कट दाना ही लगाना हो, आप चाहें तो यहाँ पर मोतियों की एक लाइन भी लगा सकते हैं या फिर राइनस्टोन्स की एक लाइन भी लगा सकते हैं। तो इस तरह से यहाँ पर मैंने अच्छे से स्टिच कर लिया है इसको। और यहाँ पर मुझे ऐसा लग रहा है कि कैमरा इतने अच्छे से कैप्चर नहीं कर पा रहा है जितना सुंदर ये Design बन रहा था, क्योंकि सिर्फ एक ये लड़ी लगाने से ही Design में बहुत जान सी आ गई थी एकदम। तो ये देखिए, यहाँ पर मैंने कटदाने की लाइन अच्छे से लगा दी है पूरे गले पर। और अब यहाँ पर मैं राइनस्टोन्स की एक लाइन लगाऊंगी। ऊपर जो मैंने गैप छोड़ा था Lace लगाते हुए, बिल्कुल उस गैप में। ये देखिए, ऊपर से मैंने थोड़ा सा गैप छोड़ के ही इस लाइन को लगाना शुरू किया है। और ये सारा मटेरियल आपको किसी भी एम्ब्रॉयडरी या Lace की शॉप से बहुत इजीली मिल जाएगा। ये देखिए, इस तरह पहले मैं इस लड़ी को ग्लू की मदद से अटैच करूंगी और यहाँ तक अटैच करने के बाद हम इस Lace को काट देंगे इस तरह। और अब दूसरी तरफ भी ग्लू लगाएंगे और Lace को फिर से अटैच करेंगे। तो एक बार ग्लू से ये अच्छे से अटैच हो जाएगी तो इसको सुई धागे की मदद से मैं पक्का कर लूँगी। ये देखिए, ग्लू से मैंने इसको अच्छे से अटैच कर लिया है और अब सुई धागे की मदद से मैं इसको बिल्कुल मजबूती से पक्का कर लूँगी। ये छोटी-छोटी चीज़ें ही होती हैं जिन्हें ऐड करने से Design में बहुत डिफरेंस आ जाता है। आ, मतलब कम खर्च में भी आप एकदम बढ़िया वाला कुर्ता बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो इस तरह से इस लड़ी को मैंने पक्का कर लिया है और गले का ये Design बनकर तैयार हो चुका है। और आप देख सकते हैं कितना सुंदर सा ये Design बनकर तैयार हुआ है। इसी Design को आप अपने कमीज़ के दामन और बाजू पर भी रिपीट कर सकते हैं। तो गाइज़, आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करें और मेरे पेज Knotty Stitches को भी फॉलो करें। तो guys, thank you so much for watching. Bye bye.